हेलो दोस्तों, आज एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिसमें Ashish Kacholiya सर ने आज ही के दिन में अराउंड तीन सौ रुपये की प्राइस पे दस लाख शेयर बाय किए हैं एंड इससे पहले भी उनके पास अराउंड फिफ्टीन लाख शेयर थे। उनकी जो एवरेजिंग प्राइस थी वो 187 की थी। स्टॉक जो है एक Growing Sector से बिलोंग करता है एंड अपनी सेल्स को पिछले पाँच सालों में ट्रिमेंडस तरीके से ग्रो किया है, साथ ही साथ अपने प्रॉफिट को भी कायम रखने में कंपनी कैपेबल नज़र आती है। इस कंपनी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, क्यों ये कंपनी बाकी कंपनियों, बाकी जो फाइनेंसिंग वाली कंपनी है उनसे डिफरेंशिएट करती है खुद को एंड किस तरीके से इनका ग्रोथ प्लान है आगे का एंड किस तरीके से इन्होंने अपने आप को पिछले तीन सालों में बिल्डअप किया है, इसके बारे में बात करेंगे। एंड ये भी देखेंगे कि Ashish Kacholiya सर की क्या एवरेजिंग प्राइस है। पिछले पाँच सालों की अगर इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ की बात करूं तो 187% CAGR की है। वहीं अगर पिछले पाँच सालों के प्रॉफिट CAGR की बात करी जाए तो वो 68% का है। दोनों ही नंबर काफ़ी शानदार नज़र आते हैं। इसके अलावा अगर इस कंपनी के ग्रोथ फेज की बात करें, कोविड टाइम से लेके नेक्स्ट 18 मंथ तक इन्होंने अपने बिजनेस को बिल्ड करने पे काम किया था। वहाँ पे इन्होंने जो मेजर काम किए थे वो है कि इन्होंने अपनी टीम को 200 एम्प्लॉयज से बढ़ा के 2000 एम्प्लॉय किया। 8 लोकेशंस पे अपनी ब्रांचेस थी उनको बढ़ा के 100 लोकेशंस तक किया एंड जो डिजिटल इंफ्रा है उसमें जो 10 पीपल्स की टीम थी उसको बढ़ा के 250 पीपल्स की किया है। इसके साथ साथ ही इन्होंने अपनी डेटा एनालिटिक्स टीम के अंदर रिसेंटली 50 मेंबर्स को ऐड किया है। तो कंपनी काफ़ी शानदार है। एंड अगर Ashish Kacholiya सर की एवरेजिंग की बात करें तो 15 लाख शेयर्स थे उनके पास 187 के प्राइस के एंड 10 लाख शेयर उन्होंने बाई किए हैं 300 के प्राइस पे, तो उनकी एवरेजिंग बैठती है अराउंड 232 रुपीज़ की। तो जो करंटली small cap stocks के अंदर जो गिरावट देखने को मिल रही है, आज ही सारे स्मॉल कैप सेक्टर के जो स्टॉक है वो काफ़ी डाउन थे एंड ऐसे में अगर ऐसे कोई स्टॉक हमें काफ़ी अच्छे गिरावट पे अगर मिलता है तो डेफिनेटली उसे ऐड करने के बारे में, अपनी स्टडी के बाद ऐड करने के बारे में सोचना चाहिए। कंपनी का नाम है ugro कैपिटल एंड ये टेक्नोलॉजी फोकस्ड एक स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस का जो बिजनेस है उनको फाइनेंसिंग करने का काम करती है। डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स की एसएमई जैसे कि health care, education, chemicals, food processing, F M C G, hospitality, electrical equipment and auto component, lightning engineering, micro enterprises, इन सारे ही सेक्टर से रिलेटेड जो कंपनीज है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज, ये उनके फाइनेंसिंग का काम करती है। तो इनके मैनेजमेंट से जब पूछा गया कि ये काफ़ी कंपेटिटिव इंडस्ट्री है एंड साथ ही साथ जो लोन देना होता है वो काफ़ी ईजी होता है लेकिन वापस रिकवरी करनी काफ़ी मुश्किल होती है, तो इस पे उन्होंने बोला कि जनरली जो ट्रेडिशनल बिजनेस करते हैं वो क्या करते हैं कि किसी भी बिजनेस, छोटे बिजनेस को या किसी को लोन देना होता है तो उसके पिछले तीन साल के जो आईटीआर फिलिंग वगैरह है, इस तरीके के डेटा को, टैक्स फिलिंग के डेटा को मेजर करके फिर उसको लोन देती है। जबकि जो इनकी क्रेडिट अंडरराइटिंग है वो पूरी डेटा ड्रिवन है एंड ये उनसे उनके जीएसटी फिलिंग का डेटा लेते हैं, देन उनके बैंक अकाउंट की डिटेल लेके टेक्नोलॉजी की मदद से वो पता करते हैं कि किस तरीके का इनका टर्नओवर है, टर्नओवर है एंड ये क्या अपने जो लोन की ईएमआई बैठती है उसको वापस दे पाने में सक्षम लोग भी है या नहीं है। इस चीज़ को फॉलो करते हुए इनका जो लॉगिन टू डिसबर्समेंट रेट है वो 30% का है। यानी अगर इनके पास 100 लोग आते हैं लोन लेने के लिए तो ये उनके डेटा को सही तरीके से जांच करने के बाद ओनली 30 लोगों को ही लोन देते हैं। तो ये उतने ज़्यादा हर किसी को लोन दे इस तरीके का बिजनेस नहीं करते हैं। तो काफ़ी अच्छा मुझे ये पॉइंट लगा इनके बिजनेस का। अब अगर मार्केट कैप की बात करें तो दो हज़ार छह सौ बयासी करोड़ मार्केट कैप की करंटली ये कंपनी है। कंपनी का नाम यूग्रो कैपिटल है। करंट प्राइस ये 290 के प्राइस पे ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। एंड अगर इसके सेल्स ग्रोथ का डेटा देखा जाए तो तीन साल में भी इनकी सेल्स 86% से ग्रो करी है एंड जो प्रॉफिट है 26% से ग्रो करा है। Return on equity only 4% का है, क्योंकि पिछले तीन से चार सालों में कंपनी ने अपने आप को बिल्ड करने में लगाया है एंड नाउ वो टाइम है कि कंपनी आने वाले टाइम में अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से अपने कैपिटल के अकॉर्डिंग, अपने इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग रिटर्न कमा पाने में सक्षम नजर आएगी। Debt to equity ratio and debt इस कंपनी के अगर बात करें तो मायने नहीं रखता है, क्योंकि ये किसी और से लोन लेके फर्दर आगे लोन देते हैं। तो ऐसी जो फाइनेंसिंग वाली या लेंडिंग कंपनीज होती है उसमें हम ना तो आरओसीई को मेजर करते हैं एंड ना ही डेट पे उतना ज़्यादा जोर देते हैं। अब अगर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करी जाए तो जो इनका रेवेन्यू है वो मार्च 2022 में 2 करोड़ था, वहां से बढ़ के 4 करोड़ होता है। फिर 2017 तक लगातार 2018 तक इसी रेंज में घूमता है। फिर 2019 में इन्होंने सही तरीके से काम करना स्टार्ट किया। 2019 में इनकी जो लोन बुक है वो 44 करोड़ की थी, करंटली वो बढ़ के अराउंड 750 करोड़ की है। काफ़ी शानदार तरीके से कंपनी ने ग्रो किया है। नेट प्रॉफिट की भी बात करें तो कंपनी ने लगातार अपने नेट प्रॉफिट को सस्टेनेबल तरीके से ग्रो किया है। अब अगर इनके जीएनपीए की बात करें तो सितंबर 2022 में इनका जीएनपीए 1.70% था। फिर दिसंबर 2022 में भी ये वन सेवन, 1.70 था। मार्च 2022 में ये बढ़ के 2.46% हो गया था एंड करंटली उसको वापस कंट्रोल में लाके 1.80 का ग्रॉस जो एनपीए है वो है। तो यहाँ पे भी कंपनी सही कर काम करते हुए नजर आती है। अब अगर इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर्स के पास ओनली 2% की होल्डिंग है। जनरली ऐसी कंपनीज प्रोफेशनली मैनेज्ड होती है। आप एचडीएफसी बैंक का भी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो वहाँ पे आपको प्रमोटर्स के पास कुछ नहीं दिखेगा। जैसे इन्फोसिस का भी आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो वहाँ भी अराउंड 14 टू 15% ही प्रमोटर के पास दिखता है। बाकी ये सारी कंपनी जो इतनी बड़ी कंपनीज हो जाती है वो प्रोफेशनली मैनेज्ड होती है। यहाँ पे देखें तो एफआईआई के एक डेनिश कंपनी है, उसका इन्वेस्टमेंट है काफ़ी ज़्यादा, तो एफआईआई की होल्डिंग अराउंड नाइन नाइन है। इसके बाद आप पब्लिक के पास 69% देखते हैं, लेकिन आप देखेंगे कि New Quest Asia investment and Clear Sky investment, इनके पास इनकी मेजर होल्डिंग है अराउंड सिक्सटीन, सिक्सटीन परसेंट की। एंड इसके बाद एच एन आई के पास भी अराउंड 6.4% की होल्डिंग है। तो अराउंड 30% का हिस्सा ओनली रिटेल पब्लिक के पास नजर आता है। रिमेनिंग 70% जो हिस्सा है वो बिग एच एन आई या जो एफ आई आई है उनके पास नजर आता है। साथ ही साथ Ashish Kacholiya जैसे, अ, एस इन्वेस्टर्स की भी एंट्री इस स्टॉक की फ्यूचर ग्रोथ को और दिखाती है। तो अगर अभी जो करंटली जो मार्केट के अंदर जो फॉल चल रहा है स्मॉल कैप stocks के अंदर, जो आज की जो न्यूज़ थी, अ, सोसाइटी एंड जनरल के, अ, तरफ से जो फ्रंट रनिंग का केस सामने आ रहा था, उस न्यूज़ को small cap and mid cap ने काफ़ी नेगेटिव, नेगेटिव तरीके से लिया एंड काफ़ी अच्छा fall small cap and mid cap category में देखने को मिला था। ऐसे में अगर हम कुछ ऐसे बिजनेस की लिस्ट बना के रखें जिस, जिन पे हमें कन्विक्शन हो, जिनका बिजनेस अच्छा हो एंड साथ ही साथ किसी एस इन्वेस्टर ने भी उसे बाय कर रखा हो एंड वो स्टॉक अगर हमें टेन टू फिफ्टीन परसेंट के डिस्काउंट पे मिलता है तो डेफिनेटली वो एक, वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है। उसी के लिए मैंने आज ये स्टॉक आपके साथ शेयर किया है एंड टेक्नोलॉजी फोकस्ड है, साथ ही साथ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इन्होंने अपने जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च कर रखे हैं यूग्रो से रिलेटेड, जिसमें वो फोकस तरीके से काम करती है कि किस तरीके से इनको ब्रांच से लोन देता है देना है, किस तरीके से इनको चेन बना के लोन देना है, या इस तरीके के जो इनको डिफरेंट डिफरेंट डिजिटली इनके प्रोडक्ट है जो इनके बिजनेस को और एक्सपेंड करने में मदद करते हैं। एंड अगर इनके चार्ट की बात करी जाए तो इनका चार्ट आप देखेंगे तो ये वीकली कैंडलस्टिक पे मैंने चार्ट को ओपन कर रखा है। यहाँ पे जो ये रेट है ये काफ़ी शानदार नज़र आती है 229 की। एंड आपने देखा होगा कि Ashish Kacholiya सर की भी एवरेजिंग अराउंड 232 के आसपास की है। अगर इस रेट पे मिलता है ये स्टॉक तो डेफिनेटली एक शानदार बाइंग प्राइस होगी, लेकिन करंट प्राइस पे भी अगर इस स्टॉक को धीरे धीरे एक्यूमुलेट किया जाए तो डेफिनेटली अगर इसकी भी लॉन्ग टर्म का अगर किसी का नज़रिया हो तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है। तो आज का वीडियो यही था, एजुकेशनल पर्पज से वीडियो बनाया गया है, कोई बाई या सेल रिकमेंडेशन नहीं है। तो किसी भी स्टॉक को बाई या सेल करने से पहले खुद एनालाइज करें या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद लें। Again thank you.